आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
दी गई जानकारी का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आठ विद्यार्थी M P Q R S और T हैं जिन्हें भिन्न विषय पसंद है, जैसे हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, भौतिक, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और संस्कृत, लेकिन आवश्यक नहीं कि क्रम समान हो। वे सभी आठ मंजिला इमारत में भिन्न मंजिलों पर रहते हैं, जिसमें सबसे निचली मंजिल की संख्या एक है एवं सबसे ऊपरी मंजिल की संख्या आठ है। T एक विषम संख्या वाली मंजिल पर रहता है एवं उस व्यक्ति के ठीक नीचे भी जिसे संस्कृत विषय पसंद है। T ना तो पहली और ना ही तीसरी मंजिल पर रहता है। S जिसे गणित पसंद है एवं वह जिसे संस्कृत पसंद है, इनके मध्य केवल एक विद्यार्थी रहता है। S एक सम संख्या वाली मंजिल पर रहता है। तीन विद्यार्थी S और R के मध्य रहते हैं, जिसे जीव विज्ञान पसंद है। O P के ठीक नीचे रहता है वह व्यक्ति जिसे रसायन विज्ञान पसंद है, जीव विज्ञान पसंद करने वाले व्यक्ति के ठीक नीचे रहता है। तीन विद्यार्थी रसायन विज्ञान पसंद करने वाले व्यक्ति और Q जिसे भौतिक पसंद है, इनके मध्य रहते हैं। Q सम संख्या वाली मंजिल पर नहीं रहता है। M को संस्कृत या रसायन विज्ञान पसंद नहीं है। N को अंग्रेजी पसंद है एवं वह सम संख्या वाली मंजिल पर रहता है। T को हिंदी विषय पसंद नहीं है। तो प्रश्न को हल करने के लिए सबसे पहले हम मंजिल को दर्शाते हैं, जिसमें प्रश्न में बताया गया है कि सबसे नीचे वाली मंजिल जो होगी वह पहली होगी और सबसे ऊपर वाली मंजिल जो होगी वह आठवीं मंजिल होगी। अब हम इस प्रश्न को हल करने के लिए दो तरह के केस बनाएँगे, जिसमें यह हो गया केस पहला और ये हो गया केस दूसरा। अब हम इसमें मंजिल दर्शा देते हैं तो यह हो गई पहली मंजिल, फिर दूसरी, फिर तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, सातवीं और आठवीं। इसी तरह से केस दूसरे के लिए भी ये हो गया पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां और आठवीं मंजिल। अब प्रश्न में जैसे कि कहा गया है कि T जो है वह एक विषम संख्या वाली मंजिल पर रहता है, लेकिन ना तो ये पहली मंजिल पे रहता है ना तो तीसरी मंजिल पे। तो अगर हम विषम संख्या देखें तो विषम संख्या एक, तीन, पाँच और सात है, जिसमें पहली और तीसरी मंजिल पे तो ये नहीं रहता है। तो अब हम पांचवी और सातवीं मंजिल के अनुसार केस पहले में रख देते हैं T को पांचवी मंजिल पे और केस दूसरे में रख देते हैं T को सातवीं मंजिल पे। फिर प्रश्न में दिया हुआ है कि T उस व्यक्ति के ठीक नीचे रहता है जिसे संस्कृत विषय पसंद है। तो अगर हम केस पहले में जो व्यक्ति छठवें मंजिल में रहता होगा उसे संस्कृत विषय पसंद होगा, क्योंकि T को संस्कृत विषय के ठीक नीचे बताया गया है और केस दूसरे में आठवें मंजिल में जो व्यक्ति रहता होगा उसे संस्कृत विषय पसंद होगा। फिर दिया गया है कि S जिसे गणित पसंद है वह जिसे संस्कृत पसंद है, इनके मध्य केवल एक विद्यार्थी रहता है। तो अगर हम केस पहले में, में देखें तो संस्कृत और S के मध्य क्योंकि एक विद्यार्थी कहा गया है तो यहाँ पर हम S ले लेते हैं, जो कि T जो होगा इनके बीच में हो जाएगा। और इसी तरह से छठवीं मंजिल में हम दूसरे केस में ले लेते हैं S को। S एक सम संख्या वाली मंजिल पर रहता है तो हमने दोनों ही केस में S को सम संख्या वाली मंजिल पे रखा है। तीन विद्यार्थी S और R के मध्य रहते हैं और R को जीव विज्ञान विषय पसंद है। तो अगर हम केस पहले में R को रखते हैं आठवीं मंजिल में तो इसका विषय जो दिया हुआ है वह है जीव विज्ञान। और दूसरे केस में हम R को S के नीचे रखते हैं, जिसमें R और S के बीच तीन व्यक्ति होंगे, तो यहाँ पर दूसरी मंजिल पर R आ गया और इसका विषय हो गया जीव विज्ञान। O को P के ठीक नीचे रखा गया है तो इसको हम अलग से लिख लेते हैं कि P के ठीक नीचे O होगा। वह व्यक्ति जिसे रसायन विज्ञान पसंद है वह जीव विज्ञान पसंद करने वाले व्यक्ति के ठीक नीचे रहता है। तो यहाँ पर केस पहले में सातवीं मंजिल पर वह व्यक्ति हो जाएगा जिसे रसायन विज्ञान पसंद होगा और इसी तरह से केस दूसरे में पहली मंजिल पर वह व्यक्ति होगा जिसे रसायन विज्ञान पसंद होगा। फिर दिया गया है कि तीन विद्यार्थी रसायन विज्ञान पसंद करने वाले व्यक्ति और Q के बीच रहते हैं तो इस तरह से केस पहले में Q जो होगा वह हो जाएगा तीसरी मंजिल पर और अगर हम केस दूसरे में देखें तो Q जो होगा वह हो जाएगा पांचवी मंजिल पर। Q को भौतिकी पसंद है और Q जो है वह सम संख्या वाली मंजिल पर नहीं रहता है तो Q के लिए हम भौतिकी लिख देते हैं विषय। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि दोनों ही केस में हमने Q को सम संख्या वाली मंजिल पर नहीं रखा है। M को संस्कृत या रसायन विज्ञान पसंद नहीं है तो यहाँ पर M के लिए हम रसायन विज्ञान और संस्कृत नहीं कर देते हैं। N को अंग्रेजी पसंद है तो यहाँ पर N के लिए हम लिख देते हैं अंग्रेजी और N जो है वह सम संख्या वाली मंजिल पर रहता है तो सम संख्या वाली मंजिल जो होगी वह आठवीं, छठवीं, चौथी और दूसरी होगी। तो दूसरी मंजिल को छोड़ करके बाकी सभी मंजिलों पे हमने विषय अथवा व्यक्तियों को दर्शाया है। दूसरी मंजिल पर केस पहले में हम यहाँ पर N को लिखते हैं और इसे जो विषय पसंद है वह हो जाएगा अंग्रेजी। और अगर हम केस दूसरे में देखें तो केस दूसरे में केवल चौथी मंजिल है जो कि सम है तो यहाँ पर हम N लिख देंगे और यहाँ पर विषय जो हो जाएगा N का अंग्रेजी हो जाएगा। अब T को हिंदी विषय पसंद नहीं है तो T के लिए हम यहाँ पर हिंदी को नहीं कर देते हैं। अब क्योंकि बताया गया था कि P जो है वह O के ठीक ऊपर है तो अगर हम देखें केस पहले में तो हम P को सातवें मंजिल पर रख देते हैं और O को छठवें मंजिल में तो इस तरह से P O के जस्ट ऊपर हो गया। लेकिन अगर हम केस दूसरे में देखें तो कोई भी ऐसे स्थान नहीं खाली हैं जो कि दो लगातार हों, अतः केस दूसरा जो है वह बिल्कुल गलत होगा और प्रश्न केस पहले के अनुसार हल होगा। अब अगर हम देखें तो T को हिंदी विषय पसंद नहीं है और एम को रसायन शास्त्र और संस्कृत नहीं पसंद है तो यहाँ पर एम आ जाएगा क्योंकि केवल पहली मंजिल बची हुई है और यहाँ पर एम के लिए हम विषय लिख देंगे हिंदी। अब T और S में अगर हम देखें तो S के लिए तो बताया गया था कि S को गणित पसंद है तो यहाँ पर S के लिए विषय हम लिख देते हैं गणित और T के लिए बचा हुआ सब्जेक्ट हो जाएगा विज्ञान। इस तरह से हमने सभी व्यक्तियों की रहने वाली किस मंजिल पर वे रहते हैं और उनको कौन सा विषय पसंद है यह ज्ञात कर लिया है। अब प्रश्न में हमसे पूछा गया है, निम्न में से किसे हिंदी पसंद है? तो अगर हम देखें तो एम जो है उसे हिंदी पसंद है। अब हम देखते हैं किस विकल्प में एम दिया है तो ए विकल्प में दिया है एस मतलब कि गलत हो गया। बी विकल्प में एन, यह भी गलत। सी विकल्प में दिया है एम, सो सी विकल्प सही होगा। और डी विकल्प में दिया है ओ तो यह भी गलत हो गया। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।